बहुत ज़्यादा अपने को रखना नहीं चाहिए। देखिए, मैं जो पूरी बात अभी कही आ, मैं अपनी बात जो कल हमने बात की थी उसी को आगे बढ़ाता हूँ। ये कहते हुए बढ़ाता हूँ कि नीतीश कुमार ने आज जो कहा वो उनको नहीं कहना चाहिए था। 2024 की चुनौती को आज उनको नहीं देना चाहिए था। मैं इसको जल्दबाजी मानता हूँ और वो पत्रकारों के प्रोवोकेशन में आ गए। वो अगर मेच्योर पॉलिटिशियन, जैसा सब लोग कह रहे हैं कि बहुत मेच्योर पॉलिटिशियन हैं, तो वो शायद इस तरह की इमेच्योरिटी की बात नहीं करते। देखिए, 2024 का मामला जो है वो राष्ट्रीय स्तर का है, वो बिहार का स्तर का नहीं है। बिहार में नीतीश कुमार सब कुछ कर सकते हैं, जादू भी कर सकते हैं, आठवीं बार मुख्यमंत्री भी बन सकते हैं। राष्ट्रीय स्तर पर जो चुनौतियां हैं वो उनको वो भी जानते हैं और पूरा देश जानता है कि जो मोदी शाह की जोड़ी की जो सीमाएं हैं वो कितनी असीमित, उनका दायरा कहाँ तक जाता है। और भारतीय जनता पार्टी का जो ऑफेंसिव है, आक्रामक रवैया है, वो अभी शुरू नहीं हुआ है। वो किस तरह से प्रकट होता है वो अभी देखना बाकी है, क्योंकि दाव पर बहुत बड़ा दाव है ये। ये अगर नीतीश कुमार के बाएं हाथ का खेल हो कि वो हरा देंगे और हटा देंगे, तो मैं इसको कोई बचपना ही मानूंगा कि वो इस तरह की बात कर रहे हैं। देखिए, हल्के से जिक्र किया है इन्होंने, अरुण त्रिपाठी ने किया है या और किसी ने भी किया है। मोदी का जो आम जनता के बीच में जो करिश्मा है वो कायम है। जो हिंदू राष्ट्रवाद की जो बात है आपने कही, वो केवल बिहार में डाइल्यूट कितना होगा मैं नहीं कहता, क्योंकि बिहार में भी केवल ये होगा कि जो मुस्लिम माइनॉरिटी है और पिछड़े वर्ग के लोग हैं वो अब एकजुट हो जाएंगे, उनका डिवीजन नहीं होगा। पर हिंदू वोट बटकर नीतीश कुमार के पाले में आ जाएगा मैं नहीं मानता। नीतीश और राहुल दोनों का सम्मेद भी जो चमत्कार है वो मोदी के मुकाबले कमजोर पड़ता है। ये जो मोदी को सत्ता से 2024 में हटाने की बात है, देखिए 2014 से 2024 में चीजें बहुत बदल गई हैं।
सारे इंस्टीट्यूशंस जितने हैं देश के बड़े इंस्टीट्यूशंस, सब पर बीजेपी का कब्जा है। राहुल गांधी कई बार बोल चुके हैं कि अगर हम सत्ता में आ भी जाएं तो हम काम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हर जगह आरएसएस के लोग और बीजेपी के लोगों को लगा दिया गया है। एक बड़ी लॉबी है उद्योगपतियों की। आप सोचिए कि इस सरकार के राज में कौन लोग धनी हुए हैं और उन्होंने कितना पैसा बनाया है। वो अपने सारे रिसोर्सेस को दाव पे लगा देंगे इस सरकार को बचाने के लिए। मैं, मुझे याद है कि जब पहला वाइब्रेंट गुजरात हुआ था सालों पहले, और मैं तब गुजरात में था, मैं गांधीनगर में मौजूद था उस वाइब्रेंट गुजरात में, तब मैंने अंबानी इसको कहते हुए सुना कि नरेंद्र भाई हम तो आपको प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं। ये कोई छोटा खेल नहीं है कि आप नीतीश कुमार ने कहा कि देखते हैं कैसे आते हो, और फिर पता चला कि 2024 में मोदी नहीं है। ये जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जिन्होंने जो दुनिया के उद्योगपतियों में जो सबसे धनाढ्य लोगों में जो नंबर दो, नंबर तीन और नंबर एक पर पहुंच रहे हैं, ये उनके लिए भी बहुत बड़ी चुनौती है। आपने नीतीश कुमार ने जो चुनौती दी है वो मोदी को नहीं दी है, एक बड़े निहित स्वार्थों की बहुत बड़ी लॉबी को चुनौती दी है। विदेशी शक्तियों की बहुत बड़ी ताकत है जो इस समय इस सरकार को बचाना चाहती है। हम क्या समझते हैं मायावती साथ देगी नीतीश कुमार का? हम क्या समझते हैं कि ममता साथ देगी? आप मुझे बताइए कि ममता बनर्जी का कोई ट्वीट आपने देखा, कोई बयान आपने देखा तृणमूल कांग्रेस की तरफ से कि उसमें नीतीश कुमार का स्वागत किया गया? आपने वाईएसआर कांग्रेस की तरफ से कोई बयान देखा? आपने नेशनल कॉन्फ्रेंस का कोई बयान देखा? आपने राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का कोई बयान देखा? हम मोदी को जो लोग जानते हैं, मैं भी नहीं जानता, मैं थोड़ा सा जानता हूँ, हालांकि 2003 से उनको फॉलो कर रहा हूँ गुजरात के दिनों से, तो मैं 19 साल में भी नहीं जान पाया, और वो मुझे बहुत अच्छे से जानते हैं, नाम से भी जानते हैं, सूरत से भी जानते हैं। उसके बावजूद मैं देखिए एक ही चीज हटा सकती है मोदी को, वो जनता की ताकत है। नीतीश कुमार नहीं हटा सकते। पीपुल्स पावर जिसको कहते हैं, तो क्या वो जनता की ताकत या जनता का गुस्सा, इस समय nitish kumar में इतना साहस और धैर्य है कि वो बिहार से निकलकर पूरे देश के में जो असंतोष है जनता के स्तर पर उसको मोबिलाइज कर सकें। मैं भावनाओं में बहकर कि nitish kumar ने कहा और उसको आप सोचिए कि बीजेपी कमजोर है, बहुत कमजोर है, बिहार में कमजोर है। सुशील मोदी को क्यों लगाना पड़ा आज बिहार में? आप सोचिए कि Sushil Modi deputy chief minister थे, उनको बीजेपी ने हटा दिया, जबकि सबसे योग्य उम्मीदवार थे चीफ मिनिस्टरशिप के। 2020 में चीफ मिनिस्टरशिप सुशील मोदी को ऑफर की जानी थी। सुशील मोदी को मैं जानता हूँ बिहार के आंदोलन के ज़माने से सबसे सक्रिय लोगों में से वो रहे। उनको हटाने के पीछे केवल एक कारण रहा कि उनकी nitish kumar के साथ अच्छी दोस्ती थी, मित्रता थी, वो उनके साथ बनाकर चलते थे। उनको हटा दिया, उनको हटा के दिल्ली ले आए, उनको मंत्री नहीं बनाया। सबसे योग्य व्यक्ति पर मंत्री नहीं बनाया। किन लोगों को मंत्री बनाया आप देख रहे हैं, मिस्टर सिंह को लेकर, जो आरसीपी सिंह को लेकर जो पूरा बवाल चल रहा है। आज बिहार में अटैक करने के लिए बीजेपी के पास नीतीश पर अटैक करने के लिए कोई आदमी नहीं है, तो सुशील मोदी को लगाया गया है, जो कह रहे हैं तमाम बातें जो अभी इन्होंने कही, अनुराग चतुर्वेदी ने कि दो दिन पहले ऐसा कहा था। लगातार सुशील मोदी अटैक कर रहे हैं nitish kumar पर। तो हम समझते हैं कि बिहार में अगर 2020 में भारतीय जनता पार्टी आरजेडी के पास नहीं गई सरकार बनाने के लिए और तेजस्वी को नहीं कहा कि आप मुख्यमंत्री बन जाओ, और उन्होंने nitish kumar से कहा कि आप मुख्यमंत्री बन जाओ, तो इसका कोई कारण रहा होगा। तो हम अभी बहुत, शायद हम सब लोग बहुत जो भी इस पूरे विश्लेषण में लगे हुए हैं बिहार की घटनाओं को लेकर, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, ये एक बहुत बड़ी घटना है, लोकतंत्र के लिए अच्छी है। इससे मैंने कल भी कहा था कि बीजेपी का जो एजेंडा है वो डिले हो जाएगा। देश में तानाशाही की जो आग, आ, आमद है वो डिले हो जाएगी, उसमें विलंब हो जाएगा, लोकतंत्र को थोड़ी राहत मिलेगी, सांस मिलेगी। पर ये जो हम मान रहे हैं कि इससे कोई बहुत बड़ा परिवर्तन राजनीतिक रूप से हो जाएगा, सारे विपक्षी दल एक हो जाएंगे, सारी ताकतें जुट जाएंगी हटाने के लिए, मैं थोड़ा सा अभी शंकित हूँ। मैं या तो हो सकता है कि nitish kumar को नहीं जानता हूँ, हालांकि मैं जानता हूँ क्योंकि 1974 से जिन लोगों ने काम किया है जेपी के साथ उन सबको जानता हूँ, और उनमें nitish kumar नहीं थे।
जिन लोगों ने काम किया उसमें उसमें लालू थे, सुशील रघुवंश थे, रघुपति थे, रामविलास थे, और भी बहुत सारे लोग थे। मैंने सबका उल्लेख किया, मेरी किताब है बिहार आंदोलन पर, एकमात्र आधिकारिक किताब है जो जेपी ने मुझसे लिखवाई थी, उसमें सबके उल्लेख हैं। तो उसमें पता चल जाएगा कि बिहार आंदोलन में या बिहार छात्र संघर्ष समिति में कौन लोग थे और किन लोगों की सक्रिय भूमिका थी। तो नीतीश कुमार को मैं देख रहा हूँ, उन्नीस सौ चौहत्तर से देख रहा हूँ, सभी लोग देख रहे हैं, वो आठ बार मुख्यमंत्री बने हैं तो कुछ उनमें गुण रहे होंगे, पर उस लिहाज से अगर देखें तो प्रधान ये जो मोदी हैं वो भी सत्ता में हैं, 2002 से सत्ता में हैं। वो, वो गुजरात से सीधे उठ के 12 साल 13 साल वहां रह के 8 साल से यहाँ प्रधानमंत्री, 21 साल से वो लगातार सत्ता में है। तो इसलिए ये जो टक्कर है ये बहुत बड़ी टक्कर है और इसको हमको एक इमोशनली डील नहीं कर सकते, इसको इसको थोड़ा सा लॉजिकली और प्रैक्टिकली हमको देखना पड़ेगा। हमको इसकी तेजस्वी की ईमानदारी में कोई संदेह नहीं, हमको साम्यवादियों की ईमानदारी में कोई संदेह नहीं, हमको जो लोग जुड़े हैं अभी महागठबंधन में सात लोग, सात जो दल हैं, उनकी ईमानदारी में कोई संदेह नहीं। हमको संदेह है ममता बनर्जी में संदेह है, हमको मायावती में संदेह है, हमको वाईएसआर की कांग्रेस में संदेह है, हमको बीजू दल किस करवट बैठेगा उसमें संदेह है, हमको नेशनल कॉन्फ्रेंस किस तरफ जाएगी उसमें संदेह है, हमको एनसीपी क्या करेगी उसमें संदेह है, हमको बहुत सारे लोगों की नीयत पर संदेह है। वो जब तक चीजें सामने नहीं आती, खुले में नहीं आती, तब तक हमको लगता है कि नीतीश कुमार को अभी थोड़ा सा संयम रखना पड़ेगा और अपने बोलने पर और अपने कहने पर उनको अभी काफी लोग भड़काएंगे, कहेंगे, कई चीजें कहेंगे। अगर ये प्रयोग असफल हो जाता है जो नीतीश कुमार ने जोखिम ली है, किसी कारण से हो जाता है, तो इसका देश की राजनीति पर, देश के भविष्य पर आने वाले 25-30 सालों तक असर पड़ेगा। इसलिए ये जो क्षण है भारतीय राजनीति का, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्षण है और इस क्षण को मुट्ठी में कैद करके रखना चाहिए, इसको हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। और इसमें सभी लोगों की जिम्मेदारी है। वो अगर हम नीतीश कुमार।